व्ल्कम बैक टूब एलाजी बैनेहा बिन्वाल और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं about the life cycle of astylaigo astylaigo is a very important fungi ठीके बहुत important है इसकी life cycle अगर हम examination point of view से भी देखें तो ये बहुत ही important fungus है और बहुत commonly हमें यह देखने को मिलता है Astelego क्या करता है? Smurt disease cause करता है. Astelego smurt fungi है, जो कि smurt disease cause करता है in wheat, rice, maize, barley, etc. तो इसलिए हम इसको smurt fungi भी बोलते हैं. तो जो इसके main characters हैं और इसकी जो life cycle है, उसको detail में हम पढ़ेंगे, तो वीडियो को start करता है. वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आप लोग ने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो सबसे पहले चैनल को subscribe कीजिए, साइड में जो bell icon है, उसको भी प्रेस कीजिए, so that whenever I will upload a new video in future, you all will be notified, और मैं अपने चैनल पे videos लेके आती हूँ, related to biology, जैसे के मेरे चैनल का अगर आप कोई भी फील्ड के कोई भी क्लास के student है, related to biology आप study कर रहे हैं, तो definitely चैनल आप लोगो के लिए ही है, आप लोग देखें और इन डिटेल वीडियो में लेके आती हूँ अपने चैनल पे, different life cycles हो गई ही, पंजाए की, L.E. की और आने वाले टाइम पे में, ब्राय टवीडोफाइट, जिम्नो स्पर्म और एंजो स्पर्म की फैमिली पे भी वीडियो हैं और आगे भी आएंगी, तो आप लोग कनेक्टेड रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, तो आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, देखो यहां पे जो मैंने इमि हुँ लोग के जरी मास करीका देखने को अगर had Cabinet हुँ आग एग war hours में देखेतो इसमें थीरे थीरे राइस यह आपको राइस का प्लांट थिख्ज़ाrek तो राइस का थ्ल्दी होगा फिर धीरे धीरे समें इंफेक्शन होगा तो इस तरीके से क्या अने लगेगा डिने दीरे स्मर्ट इंक्रीज होगा, अस्टेलेगो का इंफेक्शन इंक्रीज होगा और जो राइस की जो अंदर राइस है, फ्रूट है, वो धीरे-धीरे उसको खाते जाएगा, खतम करते जाएगा, एट लास्ट एक ऐसे स्टेज आएगी, जहाँ पर हमें कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है, तो इस तरीके से स्मर्ट फंजाए जो अस्टेलेगो है, वो इंफेक्शन कॉस करती है, यहाँ पर आप उसकी स्टेजिस देख सकते हैं, ठीक है, यह भी बेस का फोटोग्राफ है, इसमें भी इंफेक्शन किस तरीके से हुआ है, यह देख सकते हैं आप लोग, और यहाँ पर एक ओवरल व्यू है, कि आप अस्टेलेगों की लाइफ सैकल जब पढ़ेंगे, तो उसमें हमें क्या-क्या चीजे देखने को मिलेगी, जो आगे मैं डिटेल वीडियो में बताऊंगी, सबसे पहले अगर हमें देखना है, तो हम सबसे पहले सिस्टेमेटिक पॉजिशन से ही स्टार्ट करते हैं, अस्टेलेगों का सिस्टेमेटिक पॉजिशन अगर हम देखें, और गीनस जो हम पढड़ रहे हम अस्टेलेगो ठीक के ऑस्टेलेगोंके अस्टेलेगों मिलती है तो हमें ये देखने को मिलती है majority of cases में हमें यह as a parasite देखने को मिलेगी, ठीक है, पैरसाइट क्या करता है, कोई भी host की body के अंदर जाके, उसको धीरे-धीरे क्या करता है, उसका nutrition को absorb करने लगता है, तो as a parasite की तरह यह क्या करेगा, act करेगा, host पे, ठीक है, and causing destructive smart disease, और क्या करता है, smart disease cause करता है, इसी लिए हम smart fungi बोलते हैं, यह आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, अस्टिलेगो को क्या बोलते हैं, smart fungi, one marks question में, MCQ में यह question पूछा जा सकता है, the infected tissue of the host are completely destroyed and the mycelium convert into a mass of spore, जो हमारा infected tissue होगा, यह अस्टिलेगो क्या करता है, उसके अंदर जाके infection करता है, और पूरा का पूरा जो host का अंदर का पार्ट होगा, उसको destroy कर देता है, अपने mycelium से, अपने mycelium से absorption करते रहेगा, और धीरे-धीरे host को खतम करते रहेगा, host के tissue को, और फिर उसके बार अपने mycelium को किसमें convert करते रहता है, sports में, तो इसलिए हमें mass of spore देखने को मिलता है, और powdery mass, बहुत सारे sports औ powder type के बन जाएंगे, और वो हमें देखने को मिलता है, जब हमारा asteelago का infection होता है, और इस तरीके से हमें देखने को मिलेगा, कि black color का, green color का, dark color का, एक powdery mass है, वो क्या होता है, asteelago के spores होंगे, वहाँ पे asteelago ने infection cause करने के बाद, अपने spores का production किया हुआ है, तो वो infection होता है, asteelago का, और उस structure को हम बोलते है, smut, इस mass of spore को क्या बोलते है, हम smut बोलते है, इसलिए इसको हम smut फंजाए भी बोलते हैं, ठीके, और asteelago की जो, जो asteelago होता है, वो autocious होता है, autocious का मतलब हो गया, कि जो यह फंजाए है, यह अपनी life cycle को, एक single host में ही complete कर सकती है, ठ इसलिए उसको हम autocious बोलते हैं, अब जो smut होता है, वो भी दो तरीके का होता है, loose smut और covered smut, यह important short note type का कभी आ जाता है, कि what is the difference between loose smut and covered smut, तो वो आप लोगों को मालूम होना चाहिए, the smut disease are of two type, दो type के smut disease होती है, loose smut and covered smut, अब loose smut में क्या होगा, जो clamadospore होंगे, they remain covered by a very thin membranous structure which burst at the time of flowering and then the spore are gradually disseminated by the wind, हमें क्या देखने को मिलेगा, कि जो loose smut के case में, जो clamadospore होंगे, यह, ऐसे जो mass of spore बनेगा, तो उस time पे उनको हम clamadospore ही बोलते हैं, तो clamadospore क्या रहेंगे, एक thin बिलकुल सी पतली सी thin membrane के through covered रहेंगे, और जैसे ही flowering का time आएगा, वो spore burst होंगे, और easily क्या होता है, disseminate हो जाता है, विंड में, तो उसे हम बोलते है, loose smut, उस पे covering बहुत thin होगी, ठीके, thin membranous covering उसमें होगी, और covered smut के case में हमें क्या देखने को मिलेगा, जो covering होगी, नाम से हमें पता चल रहें, जो covering होगी, इहाँ पे spore में, the spore remain enclosed in a membranous covering of the grain and are not directly exposed to the air, यह एक thick covering, thick membranous covering से क्या रहते है, covered रहते हैं, और easily हवा में exposed नहीं होते हैं, ठीके, तो इसलिए इसको हमने नाम दे दिया, covered smut, यहाँ पे S होगा, आप लोग करेक्ट कर लीजेगा, ठीके, covered smut इसलिए हम इसको बोलते हैं, कि वो एक thick membrane से covered रहेंगा, loose smut में क् क्लमेडो स्पोर होंगे हमारे, वो थिक covering से covered नहीं रहेंगे, बल्कि इसमें कौनसी covering होगी, thin covering होगी, ठीके, और covered smut क्या होगा, easily air में exposed तो नहीं होते हैं, तो वो कब लिब्रेट होंगे, कब air में आएंगे, they are liberated usually at the time of threshing of the ear, due to breaking of the grain. अगर हम देखें अस्टिलागो का, तो वेजिटेटेव स्ट्रक्चर में हम किसके बाल में बात करेंगा, about the mycelium, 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 asteelago का कैसा है, क्या-क्या conditions उसमें देखने को मिलती है, वो सब चीजे हम वेजिटेटेव स्ट्रक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है, तो जो mycelium होता ह वो ब्रांज्ड होगा, septate होगा और intercellular होगा, ब्रांज्ड होगा और septate होगा, that means वो क्या है, एक higher फंजाय है, septation जहां से हमें देखने को मिलता है, तो वहां से वो fungus क्या होती है, higher फंजाय में included होती है, ठीक है, mycelium आपका ब्रांश्ड होगा, और उसमें क्या प्रेजन हमें अलग-अलग देखने को मिलेंगे तो उसको हम बोलता है branch, septate and intercellular ठीक है और mycelium के stages में हमें two distinct stages देखने को मिलती है mycelium में two distinct stages होती है first one is primary second one is secondary जो primary mycelium होगा the primary mycelium is produced by germination of basidio spore primary mycelium कहां से germinate होगा basidio spore के germination से germinate होता है यानि कि जो हमारा basidio spore होगा वो germinate होने के बाद जब germ tube का formation करता है तो उसको हम बोलते हैं primary mycelium basidio spore है वो germinate किया उसने हलकी से germ tube निकाली और फिर जो mycelium बना उसको हम बोलते है primary mycelium और यह क्या होगा it consists of slender, highline and septate hyphae उस टाइम पर वो कैसा होगा highline होगा यानि कि colorless होगा slender होगा और septate होगा यानि कि septation वहाँ पर भी present होंगे each cell of the hyphae contain a single haploid nucleus hence it is also known as monokaryotic or haplomycelium जो mycelium होगा हमारा वो कैसा होगा देखो यह हमारा basidio spore होगा ठीक है यह basidio spore का germination होगा यह ऐसा करके germ tube बनाएगा फिर उसके बाद जो mycelium बनेगा इससे वो highline होगा septate होगा और slender होगा तो वो mycelium को हम क्या बोलते हैं primary mycelium और इसमें haploid nucleus present होगा nucleus कैसा होगा यह haploid होगा तो इसलिए इसको हम monokaryotic और haplomycelium भी बोलते हैं ठीक है depending upon the strain of basidio spore जो basidio spore के हमारे जो strains होगी वो plus strain का है या minus strain का है उसके according mycelium को भी हम plus strain और minus strain केटेगराइज कर देते हैं ठीक है अब majority of species में हमें यह देखने को मिलता है अस्टीलगों की जो primary mycelium है वो किसमें convert हो जाता है secondary mycelium में convert हो जाता है कैसे convert होता है the secondary mycelium is septate and branched secondary mycelium भी क्यों होता है septate होता है और branched होता है it contains two haploid nuclei in each cell हम उसको secondary mycelium क्यों बोल रहे है क्योंकि वो एक cell में two haploid nucleus अपने में contain करता है इसलिए उसको हम secondary mycelium बोलते हैं और primary mycelium ही कुछ time बात किसमें convert हो जाता है secondary mycelium में convert हो जाता है the mycelium remain associated with almost every part of the host plant throughout the life systemic or restricted to certain part of the host that is localized अब अगर हम देखें कि secondary mycelium में क्यों होगा वो भी क्यों होगा slender होगा branched होगा इस तरीके से होगा ठीक है different branched condition में देखने को मिलती है और क्या होगा सबसे में बात कि ये क्या होगा एक cell में two haploid cells present होगी two haploid cells in each cell ठीक है two haploid nuclei nuclei not cell two haploid nuclei in each cell हर एक cell में two haploid nuclei हमें देखने को मिलेगी उसको हम बोलते है secondary mycelium ठीक है primary mycelium हमने किसको बोला था वो आप लोगों को पता है और secondary mycelium हमने किसको बोला था वो भी clear हो गया अब जो mycelium है वो host की body पे throughout the life भी रह सकता है उसको हम systemic बोल सकते है वो throughout the life host की body में infection cause करेगा और वहाँ पे रहेगा हर पार्ट में host के हर पार्ट में every part में ठीक है तो उसे हम systemic बोलेंगे अगर वो सिफ particularly किस ही पार्ट पे localized है तो उसे हम बोलेंगे localized ठीक है किस ही पार्ट पे located है restricted है तो उसे हम बोलेंगे localized ठीक अब हम देखेंगे about the dicaryotization of mycelium mycelium का dicaryotization कैसे होता है वो अब slide में इस slide में हम लोग देखेंगे dicaryotization का मतलब अगर हम देखें तो वो यह होता है कि जो हमारा primary mycelium है ठीक है वो primary mycelium कैसे secondary mycelium में convert होता है उसी process को हम बोलते है dicaryotization ठीक है the process by which primary heploid mycelium is converted into secondary mycelium is called dicaryotization ठीक है कैसे primary heploid mycelium secondary mycelium में convert होता है उसी पूरी process को dicaryotization को कहते हैं और यह dicaryotization की जो method है वो किन-किन तरीकों से take-risk कर सकती है वो हम देखेंगे तो सबसे पहला तरीका हो गया by fusion between primary hyphae जो दो हमारी primary hyphae होंगी उनमें अगर fusion हो जाता है तो उसको उससे भी हमारा dicaryotic mycelium या फिर secondary mycelium बन सकता है तो उसको भी हम dicaryotization में involve कर सकते हैं अगर हम देखें तो वो कैसे बनेगा तो यह देखें आप यह हमारा क्या है अगर मैं first step अगर आपको बता हूँ first वाला जो step है यह हमारा primary mycelium है ठीके this is our primary mycelium इसमें septation है यह और यहाँ पे इसके nucleus है यह एक plus strain का mycelium है for example and अगर मैं second mycelium बनाऊँ तो वो यह second हमारा minus strain का mycelium हमारे पास है ठीके जिसके हर एक cell में एक एक nuclear present होगा यह minus strain का होगा और यह primary mycelium है इस आर primary mycelium ठीके अब इन दो primary mycelium के बीच में fusion हो जाता है ठीके यह mycelium यहाँ से ऐसा अगर आपस में fuse कर जाते है तो अब जो हमारे पास नया mycelium बनेगा तो वो क्या होगा इस तरीके से होगा किके उसमें भी septation होंगे और उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा क्या देखने को मिलेगा उसमें हमें यह वाला न्यूकलियर भी देखने को मिलेगा और यह वाला न्यूकलियर भी देखने को मिलेगा ठीक है, the basidus pore on germination, the basidus pores on germination form primary mycelium on the host surface, host की surface में basidus pore germinate करते हैं, तो सबसे पहले primary mycelium का formation करते हैं, अब वो mycelium एंटर करता है in the intercellular spaces by penetrating the host epidermis, वो host की epidermis के थूरू penetrate करते हुए intercellular spaces में अपने mycelium को फेलाएगा, ठीक है, जब host के cell में enter कर जाएगा, through the epidermis, फिर क्या होगा, somatogamy take place करीगी, somatogamy मतलब fusion of somatic cells, यह primary hyphi क्या है, somatic cell ही तो है एक तरीके का, तो somatic cells के बीच में, या फिर hyphi के बीच में, somatogamy होगी, of two opposite strain, opposite strain यानि की, एक plus strain का हो गया, और एक minus strain का हो गया, तो वो आपस में, उनमें fusion होगा, और किसका formation होगा, ड diikaryotic phase देखने को मिल गी है, diikaryotic phase, di means two, karyotic means nuclei, दो nuclei हमें देखने को मिलेगी, तो इसे हम बोलते हैं, diikaryotization, तो एक तरीके से तो इस तरीके से diikaryotization देखने को हमें मिल सकता है, दूसरा अगर हम देखे, by fusion between the germ tube of two basidiospore, जब दो basidiospore germinate कर रहे होते हैं, यहाँ पर आग जर्मिनेट कर रहे हैं इस इनकी जर्मिनेट कर् सबसे MORE सब्सक्राब अबूदे मैं से पिशलियुब के नरे etapी जर्मिनेट करेगी में सन्व Νप सब्सक्राइफ करें निदिद विण समुदू कई को अचल जर्मिनेट करा यह 4-5 पिछ 1 पोह उसके एंअकर्वित तो यह प्राइमरी माइसीलियम एक अगर देखें तो तीसरी प्रासेसलियम को सबस्क्राइब कि वीच भी तिंट व हमें थैंके बिल राभ है जो दो महीं जिए स्पोर है सब jej सद्ज को हम में थो एक प्ल c स्ट्रेंन वेशोरय और यह माईने स्ट्रेंन के खोगा तो इन में तो बिच और यह क्या होगा फिर इसके बाद हमें एक अहीं cell में दो अलग अलग नॉकलेस देखने को मिलें ग्यारील फेसे दंहें कि वहा पर देखने को मिले है तो हमें पर कियो थे डीकेरियो फेसेशन में है नहलंगा इन्ट चुल इन्हीं तो प्रेद वे यूनिय नव इंफेक्शिन थ्रड तो दूब्द कने के ताहिए, दूसर यह वाले अशुन थ्रड बनाया और इन्फेक्शिन ध्राइब तो यह दोनों infection threat क्या करेगा आपस में fuse कर लेगा एक का nucleus, plus strain का nucleus और minus strain का nucleus हमें दोनों मिल गए Dicario phase देखने को मिली, Dicariotization हो गया, Secondary Mycelium का formation हो गया तो इन चार तरीकों से, इन चार methods के थुरू हमें Dicariotization देखने को मिलती है जाने कि इन चार तरीकों से, Secondary Mycelium का formation हो सकता है ठीके अब हम देखते हैं कि reproduction कैसे होता है, astelago में astelago में mainly reproduction किसके थूर take place करता है, clamidospoors के थूर besidious pores के थूर take place करता है सबसे पहले clamidospoors का formation होगा, clamidospoor किसको formation करेगा, किसका formation करेगा बेसीडिया का formation करेगा और बेसीडिया में क्या लगेंगे या क्या grow करेंगे वहाँ पर बेसीडियो स्पोर का germination होगा और फिर बेसीडियो स्पोर जब एयर में release होंगे उसके बाद वो germinate करेंगे फिर से वो infection cause करेंगे तो इस तरीके से हमें अस्टिलागू का reproduction देखने को मि बनने को देखनी को मिलेगा और बेसदियम में कैसे बिस स्पर्स बनेंगे और बेसिदयो स्पोर्स का alluded कैसे होगा उनका जर्मीनेंटेंटेंटेंटेशचन में पढ़ेंगे कि सब्से बहुत पहले हम देख लेकि अफ टाइन के टाइन क्लमाइडो स्पोर का फॉम्र еा वहीं कुसमें नहीं की टेस्त अपनेबह जा रिएोति क्लमाइडो स्पोर का वर जो पनेगा तो क्या double का एंप्रेक्शन कोज रिए घान की बाली ओको लेलो एंप्रेक्शन करेंगा उन करेंगा ऑपने मास्यम को एघरीगेट कर लेगा न को और एक देन्समास्स ऑफ है का फॉमिशन करेंगा सारा mycelium एक जगा पे खटा हो जाएगा और dense mass of hyphae का formation करेगा उसी hyphae को हम क्या बोलते हैं जब hyphae बहुत dense हो जाएगी और एक खटा mass बनाईगी तो उसी hyphae को हम बोलते है sporoginous hyphae ठीक है और ये sporoginous hyphae ये क्या होगा डाइकरियोटिक mycelium से ही तो बना है और फिर ये डाइकरियोटिक mycelium क्या करेगा डाइकरियोटिक cell में divide करेगा ठीक है cell divide होते रहेंगी और ये डाइकरियोटिक cell को हम क्या बोलते हैं binucleate clamidospore एक-एक binucleated cell, dinucleated cell किसमें convert होते जाएगी clamidospore में convert होते जाएगी यही binucleated clamidospore को हम क्या बोलते हैं स्पोर गोलते हैं स्मनट समोर भी बोलते हैं देखो , । दिक तो अलग अलग तरीके के न्युप्लिज प्रेजंट होане प्लस स््ट्रेंट क और ऑर मांइस स्ट्रेंट का तो ये एक। जो होगा वह कलमाइडिÁ एक तरीके का руб हमीश Cyrus इत्वाह यह वाली तरीके के का का formation हो गया है थीक्ट को हमारा क्या बना आइकरियोकिक सैल को हम क्लमैडो सपोर बोला और क्लमैडो सब्सक्राइब बहुत सारे क्लमैडोस्पोर एक घटा हो जाएगा तो उसको हम बोलेगे क्लमैडोस मास या फिर सैन्व मोल सकते हैं एंग से बढूWow एक जो simple structure होता है, की outer layer जो होगी, उसको हम eczine बोलेंगे, inner layer जो होगी, 이것 को हम entine बोलेंगे, ठीक है, outer layer जब eczine जो होगी, वो water का absorption करेगी, तो वो burst हो जाएगी, entine वहाँ से release हुजाएगा, entine germ tube का formation करेगा, यही होता है, klemp april sapo iron के structure में, वो हम देखेंगे, ठीक है, the clamidospore disseminated by wind, undergo a period of rest and they germinate in the next season, जो हमारे clamidospore होंगे, वो क्या होते हैं, air में disseminate होते हैं, हवा में release हो जाएंगे, और कुछ time के लिए वो resting period पे चले जाते हैं और वो germinate करते हैं next season में जब भी favorable condition आएंगी, before germination, two nuclei of the binucleated clamidospore fuse to form a deployed nucleus, जैसे ही germination start हो रही होगी, तो germination से जस्ट पहले, जो एक clamidospore के दो nuclei, binucleated structure था, ये क्या हो जाएगा, fuse हो जाएगा और एक deployed nucleus का formation करेगा, deployed nucleus और binucleated cell में क्या difference है, ये आप लोगों को clear होना चाहिए, ठीक है, binucleated यानि कि उसमें 2 nucleus है, deployed यानि कि वो 2N number है, वहाँ पे chromosome, ठीक है, ये याद अखने है, तो clamidospore germinate होने से पहले, जो binucleated structure था, वो deployed structure में convert हो जाएगा, deployed nucleus वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा, during germination, the spore wall swell by absorbing water, the exine burst and the entine comes out in the form of germ tube known as pro-mycelium और basidium, germination के time पे मैंने आपको अरड़ी बिताया की, exine क्या करेगी, ये water को absorb करेगी, तो exine burst हो जाएगी, swell up हो जाएगी, तो burst हो जाएगी, और entine क्या हो जाएगा, comes out, entine बहार की तरफ आएगी, और जब entine बहार की तरफ आती है, तो वो क्या करती है, pro-mycelium का formation करेगी, ये exine burst होई, तो यहाँ से जो ये entine होगा, ये किसका formation करेगा, pro-mycelium का formation करेगा, ये क्या है, आपकी exine है, ठीक है, तो इस structure को हम क्या बोलते है, pro-mycelium, ठीक है, pro-mycelium या basidium, at the point that deployed nucleus of the clamidospore undergo a reductional division, and form 4 haploid nuclei of 2 plus strain and 2 minus strain, अब इस point पर, जहाँ पर pro-mycelium बनने लगेगा, तो वहाँ पर जो इसका deployed structure होगा, deployed nucleus होगा, ये deployed nucleus, इसमें क्या होगा, reductional division होगा, और इसके वज़े से हमें 4 haploid cells देखने को मिलेंगी, 4 haploid nuclei हमें देखने को मिलेंगे, इसमें हमें क्या देखने को मिलेंगे, 4 haploid nuclei देखने को मिलेंगे, इस तरीके से, उनमें से 2 plus strain के होगे, और 2 minus strain के होगे, ठीक है, अब इसके बाद, हर एक-एक ये क्या करेगा, pro-mycelium फिर basidium का formation करेगा, इस तरीके से, ये आप देख रहे हैं, ये क्लमाइडो स्पोर है, ये बर्स्ट हुआ, ये इन्टाइन बहार आई, और ये पूरा structure, ये जो structure है, ये है basidium हमारा, ठीक है, ये पूरा structure, ये क्या है, हमारा basidium है, और ये जो है basidial cells हैं, ये basidial cells का formation होगा, और हर सारी सेल, एक-एक basidial cell में जाके, haploid nucleus का होंगे, अरेंज हो जाएंगे, हर एक-एक basidial cell में जाके, ये चारो haploid nuclei यहाँ पे, अरेंज हो जाएंगे, ठीक है, इच cell of the basidium has a single haploid nucleus, that nucleus divides to form two daughter nuclei, one of these remain in the basidial cell, and other passes into the basidial pore through the strigmeta, फिर ये जो एक cell है, यहाँ पे जो एक cell होगा, वो क्या करेगा, उसमें फिर से division होगा, तो एक cell तो यहीं रहेगा, और दूसरा वाला strigmeta की हैल से basidious pore में migrate कर जाएगा, ये जो finger-like projection आपको दिख रहे हैं, यहाँ पे यहीं, जिसने इस basidious pore को पकड़ के रखवा है, इसको हम बोलते हैं strigmeta, इसको हम क्या बोलते हैं strigmeta, तो एक nuclei जो यहाँ पे है, प्रोड nuclei था, उसमें फिर से division होगा, और एक nucleus तो यहाँ transfer कर दिया जाएगा, और एक nucleus यहीं present रहेगा, और फिर यह जो portion है, यह जो structure आपको दिख रहा है, यह basidious pore की तरह behave करेगा, और यह जिब detach होगा, तो यह release हो जाएगा as a basidious pore, ठीक है, clear होगे हैं यहाँ पे कैसे clamidious pore germinate होता है, basidium का formation करेगा, और फिर जाके basidious pores बनेंगे, अब हम देखेंगे कि basidious pores का germination कैसे होता है, जो basidious pores जब release हो जाएगे, तो वो germinate करके क्या बनाएगे, एक monokaryotic mycelium बनाएगे, haploid mycelium का formation करेंगे, अब अगर basidious pore plus strain का है, तो plus strain का mycelium बनाएगा, minus strain का है, तो minus strain का mycelium बनाएगा, ठीक हैं? अब हम देखते हैं, about the life cycle of astyligo, astyligo की life cycle हम देखेंगे, और उसको diagram, diagramatically हम इसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, easy से easy way में, easy से easy language में, आप लोगों को मैं समझाने की कोशिश करूंगी, so अगर हम देखें, तो सबसे पहले infection जहां से start होता है, यह आप plant देखना है, यह आप मेस का प्लांट भी देखना है, तो इसके जग़ पे आप rice भी ले सकते हैं, आप wheat भी ले सकते हैं, आप barley भी ले सकते हैं, तो किसी में भी जब यह astyligo infection काॉस करता है, वो host आप ले सकते हैं, तो उसमें हमें यह क्या देखने को मिल रहा है, होस्ट में हमें यहाँ पर यह क्या देखने को मिल रहा है, इसके spores देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर जब infection करेगा, इसके लगो, यह spores हमें देखने को मिलेंगे, तो यह spores क्या होंगे, mainly यह होंगे, clamido spores, क्या होंगे यह, clamido spores होंगे, यह clamido spores होंगे, हवा में release होंगे, ठीक है, और कुछ time के लिए resting period पर जाएंगे, जैसे ही favorable condition आती है, favorable condition के आने के time पर यह क्या करेंगे, germinate करेंगे, इसकी जो exyne होती है, ठीक है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह exyne क्या होगी, clamido spores की exyne means, outer covering क्या हो जाएगी, water को absorb करेगी और burst हो जाएगी, वो burst होगी, तो अंदर की जो layer होगी, in time, वो germ tube का formation करेगी, और यह जब germ tube का formation करती है, इस germ tube को हम क्या बोलते है, pro mycerium भी हम इसको बोलते हैं, ठीक है, और इसका जो nucleus होगा, उसका division होगा, ठीक है, एक nucleus यहाँ पर होए, एक nucleus यहाँ पर है, इस तरीके से हमें four nucleus देखने को मिलेंगे, four haploid nucleus, diploids से haploid nucleus हमें देखने को मिलेंगे, meiosis की process होगी, reductional division यहाँ पर take place करेगा, और four basidial cell हमें देखने को मिलेगी, क्लमाइडो spore के बाद हमें, क्लमाइडो spore germinate करने के बाद किसका formation करता है, basidium का formation करता है, यह basidium बन रहे हैं, ठीक है, यह basidium का structure है, पुरा, धिरे-धिरे basidium बनेगा, basidium से हमें basidio spores देखने को मिलता है, अब यह basidio spores से हमें primary mycelium देखने को मिलता है, primary mycelium से हमें secondary mycelium देखने को मिलता है, secondary mycelium से हमें infection host में देखने को मिलता है, तो यह हमारा क्या बना है यहाँ पर यह क्या बना हमारा प्रो मैसिलियम बना है यह जो structure हमें देखने को मिल रहा है यह क्या है प्रो मैसिलियम इसको हम क्या बोलेंगे प्रो मैसिलियम बोलेंगे यह हमारे क्या है बेसिडियल सेल्स है इनको हम क्या बोलेंगे बेसिडियल इस धिसली बस्पोर्स बने एक बसील जो हमारे पास 4 हप्लॉयड इस्ट्रक्चर दिखे हमें उन में से 2-0 स्ट्रेंड के होंगे और दो प्लस स्ट्रेंड के सेल याatar हमें देखने को अब फिर यह क्या करईगा जो एक सेल हाइ यह एक जो नूख्लीय यह है वह तो एक बिसल्ली साल में ही रहेगा दूसरा कहा चल जा población चलिजाएगा देगह एग़ फिंगलाइक प्रोजेक्श n आपको का formation जो करेगी सेल उस पर ठीक है इसी तरीके साब हर सैल में रेख सकते हैं एक नुकलेस यहीं पर प्रेजंट है दूसरा नुकलेस यहां चला गया है यह एक नुकलेस यहां पर प्रेजंट है दूसरा नुकलेस है एक नुकलेस यहां दूसरा नुकलेस यहां दूसरा नुकले करेगी अब बेसिडियो स्पोर क्या करेंगे जब रिलीज हो जाएंगे तो वो क्या करेंगे जर्मिनेट करने की कोशिश करेंगे जर्मिनेट करेंगे जर्मिनेट करने के बाद वो किसका फॉर्मेशन करेंगे बेसिडियो स्पोर्स हमेशा किसका फॉर्मेशन करते हैं हैं पत्राहिए भी मैसेलियम को इन हाट को एक γुर्प्रायमरी माइसीलियम के जाएगा ओर रायमरी मैसीलियम किसमें कनवर्ट हो जायेकिंगे हुँआ दूजिकामा test कमझा किस्के apoyo different methods बताए मैने आपको four different ways बताए उन चारों में से कोई भी एक way के थूँ कोई भी एक method के थूँ primary mycelium, secondary mycelium में convert होगा और secondary mycelium में convert होने के बाद वो infection thread बनाएगा और infection thread बनाने के बाद वो क्या करेगा? infection करेगा host में into a new host कि यह थी life cycle astyligo की dry grammatically सबसे भड़ा infection है जो plant में उसमें से cremato spore release होंगे हवा में वहां से वो कुछ time के लिए resting period में जाएंगे उसके बाद जर्मिनेट करेंगे, germ tube का formation करेंगे इसके तुरू जब exine burst हो जाएगी water को absorb करेगी, swell up होगी और burst हो जाएगी और pro-mycelium का formation करेंगे यानि कि वो germinate करीए, pro-mycelium का formation करीए, basidial cell बनाएगी basidial cell और basidium के formation के बाद basidiospores बनेगे, basidiospores haploid होते हैं वो plus strain के भी हो सकते हैं, वो minus strain के भी हो सकते हैं और फिर basidiospore primary mycelium का formation करेंगे, फिर dikalutization की process होगी, secondary mycelium का formation होगा और फिर secondary mycelium के main infection threat का formation होगा और वो new host को infect करेंगा clamidospore binucleated structure होते हैं, diploid होंगे और basidiospore uninucleated structure होंगे, haploid होंगे primary mycelium में एक ही nuclei present होता है, secondary mycelium में या फिर dikalutization होता है, dikalutic mycelium में हमें दो तरीके का nuclei देखने को मिलते हैं तो यह सब चीजें आपको याद रखनी है, about the life cycle of astylaigo ठीक है, I hope आपको यह clear हो गया होगा, जो overall life cycle is astylaigo की और जो astylaigo की life cycle है, जहां पर प्रो mycelium बनने तक तो वो parasitic life cycle हम उसको बोल सकते हैं and then उसके बाद जब bisidium का formation होता है, bisidius 4 बनते हैं, तो उस phase को हम सेप्रोफिटिक फेस भी बोलते हैं, या पर सेप्रोफिटिक life cycle भी उसको बोल सकते हैं, ठीक है, तो यह तो था about the life cycle of astylaigo देखो, अब हम diagramatically तो हमने astylaigo की life cycle को अच्छे से समझ लिया है, अब हम एक जो overall है, उसको हम written form में भी देख लेते हैं, flow chart के form में देख लेते हैं, यह मैंने specially आप लोगों के लिए बनाया हुआ है, ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम starting करें यहां से, primary mycelium हमारे पास है, primary mycel mycelium है, तो वो plus strain का भी हो सकता है, और वो minus strain का भी हो सकता है, ठीक है, primary mycelium किस से बन रहा है, basidio spore से बन रहा है, primary mycelium बन रहा है, primary mycelium क्या करेंगा, किस में convert होगा, secondary mycelium में convert होगा, primary mycelium will always been converted into secondary mycelium through the process of dicariotization, यहां पर देखने हैं, यह प्लस strain का mycelium जो है, वो ब्रीन क बन रहा है, तो जब dicariotization की process होगी, जब secondary mycelium बन जाएगा, तो उस पे हमें dicario phase देखने को मिलेगी, तो वहां पे हमें एक ही cell में, यह आप देखना है, यह सिफ एक cell है, और इसमें हमें green mycelium का nucleus भी दिखाई दे रहा है, और red mycelium का nucleus भी दिखाई दे रहा है, तो यह हमे ठीक है, इतना समझ मा गया, secondary mycelium हमारा बन गया, अब secondary mycelium से ही हमारा क्या बनने लगेंगे, binucleated clamido spore बनने लगेंगे, इन में पटाफट पटाफट से ऐसे करके यहां यहां पर से division होगा, और binucleated clamido spore का formation होगा, binucleated clamido spore आप देख रहे हैं, एक nucleus यह है, एक nucleus यह है, that color का nucleus भी इसमें दिखाई दे रहा है, तो यह कहा है, binucleated clamido spore है, binucleated clamido spore कुछ time तक air में रहेगा, फिर वो resting period में आएगा, जब उसका germination का time होगा, तब उस पे क्या हो जाएगी, केडियो गैमी होगी, यानि कि यह fusion हो गया, इसमें दोनों nucleus का fusion होगा, अब यह deployed structure में convert ह हो गया है, ठीक है, अब क्या होगा, clamido spore mature हो रहा है, और उसके बाद वो क्या करेगा, germinate करेगा, जब clamido spore germinate करता है, तो उसके nucleus जो यह deployed nucleus था, उसका reductional division होगा, one nucleus से four haploid nuclei nuclei का formation होगा, यह आपको यहाँ पे 4 haploid nuclei nuclei देखने को मिल रहे है, दो क्या होंगे, minus strain की होंगे, औ और दो plus strain की होंगे, यह दिख रहे हैं आपको, ठीक है, और जब clamido spore germinate होगा, तो वहाँ पर क्या करेगा, germ tube का formation करेगा, इस germ tube को हम बोलता है, प्रो mycelium, जब clamido spore germinate का formation होता है, तो उसको हम क्या बोलता है, प्रो mycelium, या फिर basidium भी हम उसको बोल सकते हैं, प्रो mycelium औ की दूसरी सेल में, ठीक है, ठूदा, स्ट्रिग मेटा, यह जो finger like projection है, आपको यहाँ पर पॉइंट पी दिख रहे है, यह स्ट्रिग मेटा है, ठीक है, और यह पूरा एक structure, यह, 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 किस में की तरह बहेब करेगा, ऐसे basidium spore की तरह बहेब करेगा, और यह यहां से release ह फंक्षिन गरेृइम, फंक्षिन क्या call, यह, इसी तरह फंक्षिन गरेगा, यह, किसे थे ऑस्तिलेगो की complete होगी और अस्तिलेगो की life cycle में हमें क्या-क्या फेस देखने को मिलती है थ्री फेसे हमें देखने को मिलती है इस लेगो की life cycle में फर्स्ट वनिस है ट्लो फेस है निकी वहाँ पर हपलोई स्ट्रक्टर होगा ठीक है n number then second di-cario phase हमें देखने को मिलेगी di means मैंने पहले भी बताया two cario means nuclei दो nucleus अगर एक ही cell में present होंगे तो उसको हम बोलता है di-cario phase देख रहाँ दो nucleus एक ही cell में present है तो वो हो गया di-cario phase दो nucleus एक ही cell में present है di-cario phase di-cario phase भी हमें di-cario phase भी देखने को मिलेगी और diplo phase भी देखने को मिलेगी यानि कि वहाँ पर deployed number of chromosome है वो भी हमें देखने को मिलेगा तो difference between di-cario phase and diplo phase must be clear मेरी वीडियो देखने के बाद मैं आप लोगों से यही उमीद करते हूँ कि आपको di-cario phase और diplo phase इसके बीच में difference clear हो गया होगा तो यह तो थी Asteelago की life cycle जो मैंने एक flow chart के थूँ आप लोगों को समझाने की कोशिश की है डाइग्राम के थूँ भी समझाने की कोशिश की है I hope आप लोगों को clear हो गया होगा So यहां तक तो थी आज की हमारी वीडियो About the life cycle of Asteelago I hope आप लोगों को Asteelago की life cycle clearly समझ में आ गई होगी अच्छे समझ में आ गई होगी मैंने easy से easy language में common से common method से जितना हो सकता है flow chart के थूँ diagram के थूँ photographs के थूँ आपको समझाने की पूरी कोशिश की है I hope आप लोगों को वो समझ में आया होगा अगर आप लोगों को समझ में आया है तो please मुझे बताईए मुझे भी अच्छा लगेगा अगर आप लोगों को मेरी वीडियो के थूँ कुछ समझ में आ रहा है मेरी वीडियो से आप लोग knowledge ले रहे है तो आपलों मुझे जरूर comment करके बताए आपको वीडियो कैसे लग रही है या आपको वीडियो पसंद नहीं आ रहे तो वो भी आप लोग बेजी जग comment कर सकते हैं वीडियो पसंद आती तो वीडियो को like जरूर कीजिए और अपने friends के साथ share करना भी मत भूलिए ठीक है आप वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आओ ठीक है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मच पर वाचिं माई वीडियो मिलती हूं मैं आपको प्री नेक्स्ट वीडियो में एक नई topic के साथ एक नई वीडियो के साथ एक नई question के साथ एक नई interesting fact के साथ कुछ भ भाते लेगे ठीक है बाबाई टेक केर